गर में जो भी सामान बेकार अगर रखा हुआ है वो किसी काम में आ जाए तो कितनी अच्छी बात है इसी तरीके से आज मैं बनाने वाली हूँ इस चादर के तुकड़े का एक बहुत ही यूसफुल ऑर्गनाइजर स्वागत है आपका मेरे चैनल में मेरा नाम है पूनम कैसे हैं आप सब लोग आई हो आप सब बहुत अच्छे होंगे तो देख सकते हैं मेरे पास एक चादर का तुकड़ा है और इसी चादर का मैंने कुस टाइम पहले भी एक और्गनाइजर बनाया था जो की बहुत यूसफ को फोल्ड किया है और 11 बाई 11 इंच का यहां पर मैं निशान लगा लूँगी और जितना भी रफ कपड़ा है साइड से यह देखे इसको मैं कट कर लूँगी तो 11 इंच इस तरह से चोड़ाई होनी चाहिए और 11 इंच उंचाई होगी उसको मैं निशान लगा के इस तरीके से एक स्क्वाइर पीस कट कर लूँगी और वीडियो अगर पसंद आएगी तो प्लीज वीडियो को लाइक ज़रूर कीजेगा और मेरे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजेगा ऐसी ही ओर्गनाईजर मैं बनाती रहती हूँ आप मेरी वीडियो देख सकते हैं और चैनल पे विजिट कर सकते हैं और अगर आपको वीडियो पसंद आती है तो प्लीज वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजेगा तो देखे जो ग्यारा बाई ग्यारा का मैंने एक पीस निकाला है इसी तरह के से मुझे टोटल पाँच पीस निकालने हैं तो ये देखे अगर आप चाहते हैं कि आप थोड़ा सा चोटा ओर्गनाईजर बनाए कपड़ा कम है आपके पास तो दस बाई दस का बना सकते हैं तो मेरे पास उतना कपड़ा था कि इसमें 11 बाई 11 का बन जाएगा इसलिए मैने एक पीस निकाले हैं तो देख सकते हैं आप ये देखेंए 5 पीस सेम साइस के मैंने क्ट कर लिये हैं तो देखें अब क्या करना है यहांपर मैने इसको उल्टा फोल्ड किया है और यह देख ये जो नीचे वाला साइड है ना, यहां पर मैं इसको फोल्ड करके इसमें एक सिलाई लगा दूँगी, और एक ही तरफ मोड़ना है, ठीक है? में बात यह इसमें एकी तरफ मोड़ना है और बाकी जो चार पीस हैं उसमें यह देख सकते हैं आप इसकी जो पूरी किनारी है ना लेंथ वाली उसमें सिलाई लगानी है तो जो पहला पीस था उसको चोड़ाई में लगाना है और एक ही side लगाके fold करना है मतलब इस तरह के से fold करके sly लगानी है, और जो बाकी 4 piece है उसमें इस तरह से दोनों तरफ length में मौड के sly लगानी है तो ये देखीए, इस तरह के से मैं दिखा रही हूँ, एक side मैं ने लगा लिया है अब दूसरे साइड लगाऊंगी तो यह देखिए यहां पर सिलाई लग चुकी है चार पीस में बताया मैंने दोनों साइडों में और एक पीस में इस तरह से एक चोड़ाई वाला जो साइड है एकी साइड बस ठीक है यह सारे के सारी सिलाईया हो गई है अब यहां पर बनानी है हमें चार डोरी तो इस तरीके से देख सकते हैं आप 27 इंच का मैंने कपड़ा लिया है और बहुत इजली किनारे से मिल गया था यह कपड़ा मुझे और यहां पर मैं दो इंच की पट्टी काटूंगी और अभी देखिए इस कपड़े में से ही ना तीन जो डोरी हैं वो बनके तयार हो जाएंगी तो यहां पर इस तरीके से मैं डोरी कट कर लूँगी मतब्स कपड़ा करके डोरी बनाने की तयारी कर लूँगे और आप मेरी वीडियो देख सकते हैं मैं ऐसे ही औरगनाईजर बनाती हूं और मेरे ख्याब से इधर उदर की बात जो अपने काम में लगा रहता है उसी की टेंशन में लगा रहता है बाकी धर उदर की बातों में फालतों की बातों में दिमाग नहीं दोड़ता है तो इस तरीके से देखिए मैंने चार डूरियां बना के तयार कर ली है यहाँ पर मैंने कपड़े को सीधा करके इस तरह से फोल्ड किया है और इस डोरी को मैं यहाँ पर इंसर्ट करूंगी और दूसरी साइट से निकाल लूँगी तो डोरी को हमें ऐसे करना है कि सेम इक्वल पार्ट दोनों साइट आये जैसे इधर इक्वल है तो दूसरे साइट साइट भी इक्वल होना चाहिए निकाल देख से जो डोरी के उपर जहां यहां डोरी है लगा देनी है ऐसे आप देखेंगे मैं जितने भी ऑर्गनाइजर बनाती हुँ ना बहुत ही सीधी सीधी सिलाई वाले बहुत ही आसानी से जिसको कोई भी बना सकता है और बहुत ज़्यादा यूस्फल होता है मैं इस तरीके के ऑर्गनाइजर शेयर करती हूँ तो यहां पर देखें, इस तरीके से मैंने जो चारो पीस हैं, ऐसे रडी कर लिये हैं डोरी के ओपर सिलाई लगा के इसको फोल्ड करके, ठीक है अब हमें क्या करना है, देखें जो पाँचवा पीस हैं जिसको हमने एक ही साइड से फोल्ड किया है वो मैंने यहाँ पर रख लिया है इस तरीके से और बाकी देखे यह मैंने रख लिया है इस तरीके से जो सीधा वाला साइड है दोनों अंदर करके ऐसे मुझे यह चारों तरफ लगाने है चार है ना बाकी के देखे ऐसे लेकिन जो नीचे से हमने फोल्ड किया है ना यह वाल तो समझ गए होंगे आप अभी देखेगा कि एक पीस के चार साइट्स होते हैं ना और चार पीस हमने बनाए हैं तो उनको जोड़ देना है हमें आपस में तो अभी देखेगा किस तरीके से बनके तैयार हुआ है और बहुत ही आसान है बनाना बहुत मुश्किल नहीं है तो य देखे ये खुला हुआ है दिख रहा है यह वही वाला फॉल्ड वाला है जिसको हमने चला नहीं था उसका एक ही पार अमने लिया था तो अब देखिए यह गुला हुआ है घुणि क्या करना है ईक एक तरफ इसको ना चला की तो fiction कित diyorum लेकिन अब हमें एक साइड में इसको बंद कर देना है तो से खुला है लेकिन और यहां पर जो स्क्वाइर से हम ने बनाए है इसे नाप से हम काटबोड भी ले लेंगे और यह देखे घर में जितने भी हमारे डबे वगहरा आते हैं यह उसकी कार्ट बोर्ड है तो strong भी चल जाएंगे light भी चल जाएंगे तो देख सकते हैं यहाँ पर यह light है और कुछ strong कार्ट बोर्ड है यहाँ पर यह देखे यह इसमें insert कर देंगे हम और यह set हो जाएंगे इसमें क्योंकि एक side से बंद किया है ना हम हमारी बेकार चीजे होती है ना उन्हें कैसे ना कैसे यूज कर लेना चाहिए और देखे वैसे भी वह पड़ी हुई है बेकार में किसी काम नहीं आ रही है तो अगर हम उसमें थोड़ा सा time लगा के और थोड़ी सी महनत करके उसको अगर यूज में ले ले लेते हैं तो इस इस तरीके के जो अर्गनाइजर होते हैं आप नेट पर देखेंगे काफी महेंगे आते हैं और यहां पर देखें आप अगर जादा चौड़ा सामान भी रख रहे हैं तो डोरी जो है उसको ढीली कर सकते हैं लूज कर सकते हैं जिससे के और ज्यादा स्पेस हो जाएगा तो जो हम रौ बनाते हैं उससे बिगड के दूसरे वाले में चले जाते हैं अगर इसमें हम कपड़े रखेंगे तो एक ही जगा पर रहते हैं और गिरते भी नहीं हैं नेट पर देखेगा इस तरीके के और काफी महेंगे मिलते हैं तो बेस देख सकते हैं आप काफी चौड़ा तो इसली इस तरीके से देखिए, आप कोई भी कपड़े निकाल सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं होगी, और आगे से बंद होता ना तो जादा दिक्कत हो जाती, लेकिन अगर डोरी है उसमें डोरी से खोल के हम लोग इसली कपड़े जो हैं, निकाल सकते हैं और उपर से रखना तो वैसे ही बहुत आसान है, तो यह देख सकते हैं, आप अभी इस तरीके से मैंने इसको अलमीरा में रखा हुआ है, इसमें मेरे हस्बन जी की पैन, ट्राउजर, जीन्स वगएरा रखी हुई हैं, तो यह देख सकते हैं आप, तो उन्होंने बोला कि मुझे आगे से बंद रख दिये हैं, तो हस्बन जी को काफी पसंद आया है, आप भी बना सकते हैं, अपने लिए, अपने हस्बन जी के लिए, अपने बच्चों के लिए तो उनको भी काफी पसंद आएगा, कपड़े अच्छे से और्गनाइज हो जाते हैं, और घर में पड़ी भी बेकार को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा मिलती हूँ ऐसी ही अच्छी वीडियो के साथ तब तक के लिए बाई टेक क्यार